तो भाई क्वेश्चन ये है कि काफ़ी मेहनत करते हैं, बहुत हार्ड वर्क करते हैं, फिर भी एक पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो इसका सीधा सा आंसर ये है कि आप फोकस होकर स्टडी नहीं करते हैं या फिर जो भी वर्क आप कर रहे हैं उसमें आपका फोकस नहीं था। मेन क्वेश्चन तो ये आता है तो फोकस कैसे बनाएं किसी भी काम को करने के लिए। अगर आप किसी काम को फोकस से करते हैं तो उसकी एफिशिएंसी और भी बढ़ जाती है, क्योंकि जितने ज़्यादा फोकस से आप करेंगे उतने अच्छे से आप उस काम को कर पाएंगे। तो फोकस बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, पर ये मेनली डिपेंड करता है माइंड पर। पर माइंड बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। एक्सटर्नल फैक्टर्स भी होते हैं, कुछ इंटरनल फैक्टर्स भी होते हैं। एक्सटर्नल फैक्टर्स वो होते हैं जैसे जो हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, और इंटरनल फैक्टर्स जो हमारे बॉडी के अंदर प्रोसेस हो रही हैं या, या फिर जो भी हमारी बॉडी के अंदर हो रहा है। पहली बात तो ये है फोकस करने के लिए कि इन्वायरमेंट एकदम फ्रेश होना चाहिए। मतलब ये कि अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो आपकी बुक्स एकदम प्रॉपर तरीके से अरेंज होना चाहिए, ये नहीं कि कहीं भी पड़ी है इकट्ठी। और दूसरी बात ये है कि एकदम साफ़ सफाई होना चाहिए। अच्छा दिखता है आसपास तो पढ़ाई करने में इंटरेस्ट भी होता है और फोकस भी अपन किसी चीज़ में कर पाते हैं। कोई भी वर्क हो, चाहे वो स्टडी हो, बिजनेस हो या फिर कोई और वर्क हो, पर फोकस से किसी भी काम को करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद बात करें हम पहले एक्सटर्नल फैक्टर्स की, तो एक्सटर्नल फैक्टर्स हमारे माइंड को सीधा इफेक्ट करते हैं जो हम देख रहे हैं। यानी कि आप अगर स्टडी कर रहे हैं तो मोटिवेशनल थॉट्स लाकर आप अपने रूम में लगाएं, स्टडी टेबल के सामने लगाएं, नोटिस बोर्ड बनाएं, जो आप करना चाहते हैं, जो आपका टारगेट है, एम है, उसको एक फ्रेम में ला करके लगा दें। इससे आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा और फोकस करने की पावर भी बढ़ेगी। क्योंकि आप अच्छी अच्छी चीज़ें देखेंगे तो अच्छा करने का मन होगा। आप आसपास देखेंगे कि स्टडी ही कर रहे हैं लोग या फिर स्टडी ही करना है, अच्छे अच्छे मोटिवेशनल थॉट्स आएंगे मन में, तो आप स्टडी में भी फोकस कर पाएंगे। उसके बाद जो हम सुन रहे हैं, यानी कि जब हम स्टडी कर रहे हैं तो डिस्ट्रैक्शंस नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि टीवी चल रही है, मोबाइल चल रही है या फिर काफ़ी ज़्यादा व्हीकल्स का साउंड भी आ रहा है। आपको साइलेंट में स्टडी करना है, कोई शोर शराबा ना हो। अगर आप साइलेंट में बैठकर स्टडी कर रहे हैं, शांत एरिया में बैठकर स्टडी कर रहे हैं, तो आप फोकस अच्छे से कर पाएंगे अपनी स्टडी में। उसके बाद बात आती है कि अगर ज़्यादा शोर शराबा हो रहा है तो एक साइलेंट सा म्यूजिक लगाइए और अपनी स्टडी को स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद बात आती है कि स्मेल, अगर आपको अच्छी स्मेल आती है तो आपका माइंड एकदम फ्रेश फील करेगा। ये आप करके देखना एक बार। तो इसके लिए आप अगरबत्ती भी लगा सकते हैं या फिर रूम स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंस है माइंड को फ्रेश फील कराने के लिए।
फ्रेश माइंड फील करेगा तो फोकस भी उतना ही अच्छा करेगा माइंड। इसलिए अच्छी आसपास खुशबू आना चाहिए, आसपास अच्छे थॉट्स आना चाहिए, पॉजिटिव थॉट्स आना चाहिए, शोर शराबा नहीं होना चाहिए। अगर आप मेनली स्टडी कर रहे हैं तो एकदम साइलेंट में बैठकर स्टडी करना है, शांत एरिया में बैठकर स्टडी करना है। आप ये तीन एक्सटर्नल फैक्टर्स को तो अरेंज कर लीजिए और फिर आप देखिए आप कितने फोकस से स्टडी करेंगे और जो आपका आउटपुट होगा, बस आप एक वीक इस चीज़ को फॉलो करिए और आपका आउटपुट देखना पिछले हफ्ते के आउटपुट से कई गुना ज़्यादा होगा। इसके बाद बात करें कि इंटरनल फैक्टर्स, यानी कि जो फूड हम खा रहे हैं उस पर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है हमारा माइंड। अगर हम जंक फूड खा लेते हैं या फिर ज़्यादा ऑयली खाना खा लेते हैं तो हमारे माइंड में डलनेस आती है, आलस आने लगता है और उससे फोकस से हम कोई भी वर्क नहीं कर सकते, आलस बना रहता है। इसलिए आप फ्रेश वेजिटेबल्स खाएं, उसके बाद जंक फूड को अवॉइड करें, घर का फ्रेश खाना खाएं, इससे आपका माइंड एकदम फ्रेश फील करेगा और स्टडी में भी आप काफ़ी अच्छे से फोकस कर पाएंगे। और आपको इंटरेस्ट होना चाहिए जो काम आप कर रहे हैं, क्योंकि ये इंटरनल फैक्टर्स है। अगर आपको अंदर से इंटरेस्ट होगा तो ऑटोमेटिकली फोकस होगा और आपका डिस्ट्रैक्शन से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। तो आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें इंटरेस्ट बनाइए और उसको फोकस से करिए। उसके बाद एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंस रखती है आपका इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए। इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको फोकस से स्टडी करना है, तभी तो हमारा मन लगेगा। पर इंटरेस्ट कैसे बनाया जाए, तो इंटरेस्ट बनाने के लिए ये है कि आपको कोई भी चीज़ जितने अच्छे से समझ आने लगती है उतना ही आपको उस चीज़ में इंटरेस्ट बढ़ने लगता है। अगर आपको फिजिक्स की बात करें, फिजिक्स आपको समझ आने लगेगी ना तो आपका इंटरेस्ट उसमें बढ़ता जाएगा कि अब मुझे और फिजिक्स के बारे में जानना है, मेरा और मन हो रहा है कि फिजिक्स के बारे में और जानना चाहता हूँ मैं, तो ऐसा ही होता है। तो स्केड्यूल्ड स्टडी करें, यानी कि कोई कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होता कि आज हिंदी पढ़ूँ, इंग्लिश पढ़ूँ या फिर फिजिक्स पढ़ूँ या फिर केमिस्ट्री पढ़ूँ। इसलिए आपके पास प्रॉपर शेड्यूल होगा तो आपको पता होगा कि सिर्फ आज मुझे ये ये काम करना है, तो अपना टाइम भी वेस्ट नहीं जाएगा और माइंड पर प्रेशर भी नहीं रहेगा कि आज क्या पढ़ूँ, इस सोचने में भी अपना टाइम बर्बाद नहीं होगा। तो इन चीज़ों को फॉलो करिए और इसके बाद देखिए आपका फोकस कितना बढ़ जाएगा। काफ़ी ज़्यादा आप फोकस से स्टडी करेंगे और जो आपका आउटपुट होगा आप रिजल्ट देखना। बस एक भी इन चीज़ों को फॉलो करिए जो कि मैंने बताया है, इनमें से कोई भी चीज़ को मत छोड़ना। मैंने वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ बताई, इनमें से किसी चीज़ को मत छोड़ना, सारी चीज़ों को फॉलो करें और फिर आप उसका रिजल्ट देखना, एकदम पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। और जो लास्ट वीक की आपकी स्टडी थी उससे तो काफ़ी प्रोडक्टिव वीक बनने वाला है। जो आपका ये वीक रहेगा ये काफ़ी प्रोडक्टिव वीक बनने वाला है। बस इन चीज़ों को फॉलो करिए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.